तो तो यहां पर दोनों बटन दिख रहे हैं आपको यह लेफ्ट बटन है और राइट बटन को ब्लू करना है और राइट बटन को ब्लू को इसमें next question है आपके पास यहां पर correct option हमको select करना है और यहां पर write down करना है moving pages up and down is known as क्या कहलाता है scrolling तो उस पर tick करना है और यहां पर write down करना है when we right click कौन सा menu appear होता है context menu appears right click on any object to be a context menu तो right click हम tick करेंगे और यहां पर right click हम लोग लिखेंगे भी साइस में next आपके पास है moves the object from one place to other dragon drop एक जगह से दूसरे जिए object को ले जाता है is used to scroll the pages pages को scroll करने में कौन यूज आता है scroll wheel okay फिर आपके पास है lay practice आपको MS paint open करना है अपने system में then जो आपका उस MS paint के अंदर आपको एक house ड्रो करना है दिखरा आपको ऐसा house यह कैसे ड्रो कर सकते हो आप उसमें जो shapes दी हुई है उसकी help से भी आप use कर सकते हो then कोई भी आपको एक icon desktop पे लेना है और उसके right hand bottom corner पर आपको desktop पे drag करके उसको ले जाना है फिर उस किसी icon पर right click करके उसका context menu open करना है यह तीन आपके पास lay practice है आपके